नमस्कार दोस्तों, आज हम एक ऐसे कलाकार के बारे में बताएंगे जिसने रावण राज में रहते हुए भी राम की भक्ति की और सबसे बड़ा राम भक्त भी कहलाया। यह भक्त था विभीषण और रामानंद सागर की Ramayan में यह किरदार निभाया था एक्टर Mukesh Rawal ने। विभीषण के किरदार को Mukesh Rawal ने इतने बखूबी तरीके से निभाया कि आज भी जब विभीषण का जिक्र आता है तो Mukesh Rawal का ही चेहरा लोगों के सामने घूमने लगता है। विभीषण के किरदार में तो Mukesh Rawal लोगों के दिलों में हमेशा के लिए अमर हो गई। लेकिन दोस्तों, असल जिंदगी में Ramayan के विभीषण उर्फ Mukesh Rawal की साल 2016 में मौत हो चुकी है। उनकी लाश मुंबई के कांदिवली रेलवे स्टेशन के पास ट्रैक पर मिली थी। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं Mukesh Rawal के सफर के बारे में और आखिर ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने 2016 में आत्महत्या कर अपनी जिंदगी खत्म कर ली। दोस्तों, Mukesh Rawal का जन्म उन्नीस सौ इक्यावन में मुंबई में हुआ। Mukesh Rawal की शुरू से ही एक्टिंग यानी कि अभिनय में दिलचस्पी थी। वह कॉलेज में भी हर ड्रामा कंपटीशन में हिस्सा लेते थे। साल 1970 में इन्होंने बैंक ऑफ बड़ौदा में नौकरी मिल गई, लेकिन Mukesh Rawal ने अभिनय नहीं छोड़ा। वह नौकरी के साथ साथ थिएटर और ड्रामा भी करते रहे। Mukesh Rawal एक बार एक ड्रामा कर रहे थे, तभी उन पर गुजराती सिनेमा के मशहूर डायरेक्टर कांति माडिया की नजर पड़ी। कांति माडिया Mukesh Rawal के अभिनय से काफी प्रभावित हुए। कांति माडिया ने Mukesh Rawal को गुजराती फिल्म अम्मे बरसना पंखी में मेन हीरो का रोल ऑफर किया। इसके बाद Mukesh Rawal ने गुजराती फिल्मों में खूब काम किया और वह गुजराती फिल्म निर्देशकों की पसंद बनकर उभरे। लेकिन Mukesh Rawal ने फिल्मों के साथ साथ थिएटर जारी रखा। दोस्तों, अब आपको बताते हैं Mukesh Rawal को विभीषण का रोल कैसे ऑफर हुआ। यह बात तब की है जब रामानंद सागर टीवी सीरियल Ramayan के लिए कलाकारों की तलाश में थे। इसी तलाश में रामानंद सागर पहुंचे इंडियन नेशनल थिएटर। और दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया, Mukesh Rawal ने थिएटर नहीं छोड़ा और वह फिल्मों के साथ साथ थिएटर करते रहे। रामानंद सागर जब इंडियन नेशनल थिएटर पहुंचे तो उनकी नजर Mukesh Rawal पर पड़ी। वह Mukesh Rawal के अभिनय से बहुत प्रभावित हुए और उन्होंने Mukesh Rawal को Ramayan में काम करने का ऑफर किया। रामानंद सागर ने पहले ही मन बना लिया था कि वह Mukesh Rawal को विभीषण का रोल देंगे, लेकिन फिर भी उन्होंने Mukesh Rawal से पूछा, मैं चाहता हूं कि तुम विभीषण का रोल करो, लेकिन अगर तुम्हारी कुछ और इच्छा है तो जरूर बताओ। Mukesh Rawal ने इंद्रजीत का किरदार निभाने की इच्छा जताई तो रामानंद सागर ने भी Mukesh Rawal की बात रखते हुए उनके दो स्क्रीनिंग टेस्ट लिए, एक इंद्रजीत के किरदार के लिए और एक विभीषण के किरदार के लिए। आखिर में रामानंद सागर ने यही फैसला किया कि Mukesh Rawal को विभीषण का किरदार दिया जाएगा। बाद में पत्रकारों के एक सवाल के जवाब में रामानंद सागर ने खुद भी कहा था कि Ramayan के लिए मुझे Mukesh Rawal से अच्छा विभीषण नहीं मिल सकता था। वह विभीषण के रोल के लिए बिल्कुल परफेक्ट थे और रामानंद सागर की बात बिल्कुल सही भी निकली। विभीषण के रोल से Mukesh Rawal रातों रात प्रसिद्धि का एक नया आयाम छू गए और उनके लिए Bollywood और हिंदी टीवी चैनल के दरवाजे खुल गए। Ramayan सीरियल के बाद Mukesh Rawal ने दूरदर्शन के कई सीरियल्स में काम किया और साथ ही कई Bollywood फिल्मों तिरंगा, औजार, कोहराम, जीत जैसी कई फिल्मों में काम किया। Mukesh Rawal की जिंदगी हंसी खुशी गुजर रही, उनके पास काम की कोई कमी नहीं थी, भरा पूरा परिवार था। दोस्तों, अब आपको बताते हैं उस घटना के बारे में जिससे Mukesh Rawal अंदर तक टूट गए और उन्होंने आखिर में मौत का रास्ता ही चुना। दोस्तों, Mukesh Rawal के परिवार में Mukesh Rawal, उनकी पत्नी और उनके तीन बच्चे थे। तीन बच्चों में एक बेटा और दो बेटियां थी। उनके बेटे का नाम दवीज था। दवीज की उम्र तब 18 साल ही थी कि दवीज की कॉलेज में से आते समय ट्रेन से गिरकर मौत हो गई। अपने बेटे के यूं एकदम चले जाने से Mukesh Rawal अंदर तक टूट गए। वे इस सदमे को बर्दाश्त नहीं कर पाए और वह धीरे धीरे डिप्रेशन का शिकार हो गए। Mukesh Rawal चाहकर भी अपने बेटे की मौत के सदमे से उबर नहीं पाए और आखिरकार नवंबर 2016 में Mukesh Rawal ने मुंबई के कांदिवली रेलवे ट्रैक पर ट्रेन के आगे कूदकर आत्महत्या कर ली। धन्यवाद दोस्तों, ऐसे ही कुछ और भूले बिसरे सितारों की जानकारी के लिए हमारे चैनल Aman entertainment को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।